तो angular सीखने की सीरीज में आज हम लोग देखने वाले हैं कि यदि हमें डेटा पास करवानी है चाइल्ड टू पेरेंट क्लास तो वो कैसे कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में हमने देखा हुआ था कि यदि पेरेंट टू चाइल्ड क्लास में डेटा पास करवानी है या फिर पेरेंट टू चाइल्ड कंपोनेंट में डेटा पास करवानी है तो वो कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, जब आप चाइल्ड क्लास के सेलेक्टर को यूज कर लेते हो ना अपने पेरेंट वाले क्लास में या फिर किसी दूसरे कंपोनेंट में, तो वो भी एक तरीका है डेटा पास करने का कि सिंपली आपने सेलेक्टर यूज कर लिया और टेम्पलेट वाले फाइल में जो भी आप चेंजेस करोगे चाइल्ड वाले क्लासेस में वो अपने आप रिफ्लेक्ट कर देता है कहाँ पे, जहाँ पे आप उसको यूज किए हुए हो। लेकिन इसके अलावा भी यदि आप प्रॉपर्टीज पास करना चाहते हो या फिर एरे ऑफ एलिमेंट पास करना चाहते हो या फिर कोई भी डेटा पास करना चाहते हो तो उसके लिए आप यूज कर लेते हो आउटपुट मेथड, और इसमें हम लोग यूज कर लेते हैं एमिटर इवेंट। तो वो अभी हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, जो भी हमने लास्ट टाइम किया हुआ था वो सारे को डिलीट कर लेते हैं और सारी चीज़ें स्क्रैच से करेंगे। आप इसका बैकअप ले लेना क्योंकि एक ही फाइल के अंदर सारी चीज़ें लिख पाना डिफ़िकल्ट है, इसे रिमूव करना ज़रूरी है, तभी हम लोग दूसरी चीज़ों को अच्छे से समझ पाएंगे। तो ये सारे आप बैकअप लेते रहिएगा। तो यहाँ पे home dot component dot H T M L से रिमूव कर लिया, टी एस भी रिमूव हो गया और app dot component dot T S से भी यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। और जो app dot component dot H T M L वाला फाइल है यहाँ पे हम लोग सिर्फ एच वन टैग में मेंशन कर लेते हैं चाइल्ड टू पेरेंट, क्या डेटा शेयरिंग। तो data sharing from child to parent, all right. तो इसको देख लेते हैं क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है कि नहीं। तो रिफ्लेक्ट कर रहा है। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हमें काम करना है चाइल्ड वाले क्लास में। तो home component dot T S वाली क्लास है या फिर कंपोनेंट बोल सकते हो। यहाँ पे हम लोग सिंपली रखते हैं इसको, एक वेरिएबल ले लेते हैं या फिर प्रॉपर्टी बोल सकते हो, और इस वेरिएबल में हम लोग असाइन कर लेते हैं एक स्ट्रिंग। तो सपोज यहाँ पे हमने कर लिया sanjeet coder, ऑल राइट। अब हमें क्या करना है, यहाँ से इसको एक्सपोज करना है और इस टाइटल को यूज कर लेने हमें कहाँ पे, पेरेंट वाले क्लास में। तो उसके लिए इसको एक्सपोज करने के लिए या फिर एमिट करवाने के लिए यहाँ पे हमें दो चीज़ों को यूज करना है। एक हमें यूज कर लेना आउटपुट मेथड या फिर output decorator. तो उसके लिए output decorator को यहाँ पे इंपोर्ट करवाना होगा। और एक है आपका इवेंट एमिटर, ये बेसिकली इवेंट के लिए यूज होगा कि जैसे ही आपका कुछ इवेंट होता है, क्लिक इवेंट होता है, तो ये एक्सपोज हो जाए या फिर एमिट हो जाए। तो यहाँ पे output decorator को यूज कर लेना है। तो यहाँ पे output decorator आप चाहो तो पहले भी यूज कर सकते हो। वैसे हम लोग कंस्ट्रक्टर एंड ये जो है N G on init method, तो ये हम लोग यूज करने वाले आने वाले वीडियो में, लेकिन फिलहाल के यहाँ पे हम लोग इसी पे फोकस करते हैं। तो आउटपुट और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट लेना है और इसको हम लोग दो तरीके से यूज करते हैं इवेंट एमिटर को। और यहाँ पे आप यूज कर सकते हो new event emitter, all right. और यहाँ पे आपको ले लेना है एंगल ब्रैकेट में, और एंगल ब्रैकेट में यहाँ पे पास करना है कि आप किस तरह का डेटा पास कर रहे हो। तो सपोज ये स्ट्रिंग है तो यहाँ पे आपको लिख लेना है स्ट्रिंग, ऑल राइट, और यहाँ पे पैरेंथेसिस। और कहीं कहीं पे आप ये भी देखोगे यहाँ पे उसने कर लिया है कॉलन और यहाँ पे इसको उठा के उसने मेंशन कर दिया यहाँ पे भी। क्यों? क्योंकि ये क्या है, टाइप बताता है। मैंने आपको बताया था टाइप स्क्रिप्ट में कि चूंकि ये टाइप स्क्रिप्ट को सपोर्ट करता है और जो भी कोड हम लोग लिखते हैं वो टाइप स्क्रिप्ट में लिखते हैं, तो इसलिए यहाँ पे आपको कहीं कहीं पे मेंशन करना पड़ जाता है या कहीं कहीं पे मेंशन होता है कि कॉलन के बाद यहाँ पे आप टाइप मेंशन करो, तो ये भी आपको कहीं कहीं पे देखने को मिल सकता है। ऑल राइट, तो फिलहाल के लिए हम लोग इसको इसी पे फोकस करते हैं। ओके, तो ये हो गया। अब हमें क्या करना है, इस इवेंट के हेल्प से इसको एमिट करवाने है, मतलब एक्सपोज करना है। और एक्सपोज वैसे क्लिक इवेंट पे होगा, लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक मेथड क्रिएट करेंगे। आप यहाँ पे कर सकते हो, इसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा कि कंस्ट्रक्टर मेथड यहाँ पे है, यहाँ पे एनजी ऑन इनिट मेथड है, इसको हम लोग यूज करेंगे आने वाले वीडियो में। तो यहाँ पे हम लोग यूज कर लेते हैं एक मेथड। तो मेथड सपोज यहाँ पे हमने यूज किया सेंड डेटा, तो सेंड डेटा, और यहाँ पे हमें क्या करना है, चूंकि इस टाइटल को हमें एक्सपोज कराना है तो उसके लिए क्या करना है, this dot event के हेल्प से, तो इवेंट और एक मेथड होता है एमिट, तो एमिट और यहाँ पे आपको इस टाइटल को एमिट करवाना है, तो इसे भी एक्सेस करने के लिए this dot emit, क्योंकि क्लास में आप this keyword use करते हो। ऑल राइट, यहाँ पे टाइटल होगा। ओके, तो यहाँ पे टाइटल हो गया, इवेंट एमिटर को यहाँ पे इन्वोक किया, यहाँ पे हमने मेथड के थ्रू इवेंट को यूज कर लिया। ऑल राइट, और यहाँ पे होम डॉट कंपोनेंट में हमने ले लेने हैं एच वन टैग में। सपोज यहाँ पे हमने ले लिया चाइल्ड कंपोनेंट, ताकि हमें डिफरेंस पता चल जाए। यहाँ पे कर लेते हैं बटन क्लिक, तो बटन क्लिक में बेसिकली चूंकि हमें इवेंट को एक्सपोज कराने हैं, तो यहाँ पे इवेंट और यहाँ पे उस मेथड को कॉल करवा लेने हैं, तो यहाँ पे सेंड डेटा।
ऑल राइट, और इसे भी आपको पैरेंथेसिस में बंद कर लेना है। अब देखिए इसको हम लोग कैसे गेट करते हैं। हम लोग जाते हैं app dot component dot T S वाले फाइल में और यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेते हैं। सपोज यहाँ पे भी कर लिया टाइटल, टाइटल को कर लिया ब्लैंक, और यहाँ पे एक मेथड ले लेते हैं गेट डेटा। और गेट डेटा में बेसिकली हम लोग क्या करेंगे, this dot title में असाइन कर लेंगे जो हम लोग चाइल्ड कंपोनेंट से डेटा ला रहे हैं। तो वो कैसे असाइन करना है वो भी हम लोग देखेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए app dot component dot H T M L वाले फाइल में यहाँ पे ले लेते हैं चाइल्ड वाला सिलेक्टर जो हमारा ऐप होम। यहाँ पे यदि आप आओगे home dot component dot T S वाले फाइल में तो यहाँ पे ऐप होम ये सिलेक्टर होता है, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। तो इसे आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो यहाँ पे। और यहीं पे हमें क्लिक इवेंट ले लेना है कि क्लिक इवेंट से हमारा वो डेटा शो हो जाए जो हमने सेंड कर रखा है चाइल्ड क्लास से। ये यहाँ पे गलती से हो गया, तो यहाँ पे यूज कर लेना है गेट डेटा। ऑल राइट, और यहाँ से इवेंट पास कर लेना है, जो भी क्लिक इवेंट होगा वो पास हो जाएगा। तो इसको हमें एक्सेस कर लेना है कहाँ पे, इस जगह पे। तो डॉलर इवेंट, आप डॉलर ले भी सकते हो नहीं भी ले सकते हो, और यहीं पर आप इसको असाइन कर सकते हो। और ये जो टाइटल है इसको आप एक्सेस कर सकते हो इंटरपोलेशन के थ्रू। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो पी चाइल्ड डेटा is, यहाँ पे कंट्रोल we. All right, तो ये हमारा I think हो गया है। यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं जो होम डॉट कंपोनेंट है, यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं क्लिक here. Okay, तो ये हमारा हो गया है कोड। ये हो गया आपका जो हमने पेरेंट क्लास में लिख रखा है, या फिर बोल सकते हो पेरेंट कंपोनेंट में, और ये हम लोग चाइल्ड कंपोनेंट में लिखे हुए हैं। ओके, तो यहाँ पे अभी देखिए क्लिक किया, यहाँ पे अभी बोल रहा है ऑब्जेक्ट माउस इवेंट, वो पास इसलिए नहीं हुआ है क्योंकि यहाँ पे यदि आप देखोगे तो हमने ऐप होम में क्लिक इवेंट लिया हुआ है, जबकि क्लिक इवेंट एक्चुअल में आपके बटन क्लिक पे होता है। तो यहाँ पे जस्ट अपोजिट करना है, क्लिक इवेंट ये होगा और इवेंट जो है वो हमें एक्सेस कर लेना है यहाँ पे जो आपका ऐप डॉट कंपोनेंट है। तो यहाँ पे आपको कर लेना इवेंट। ऑल राइट, तो इसको सेव करना है, ब्राउजर पे जाना है, क्लिक किया तो देख सकते हो। ओके, तो इस तरह आप डेटा पास कर सकते हो। तो फिर से इसको एक बार देख लेते हैं, कुछ हमने किया नहीं था। जो होम डॉट कंपोनेंट है एच वन वाले फाइल में, यहाँ पे एच वन टैग में ये लिख दिया, एक बटन ले लिया, बटन में हमने क्लिक इवेंट करवा लिया और क्लिक इवेंट में हमने यहाँ पे सेंड डेटा कर दिया, मतलब एक मेथड को कॉल करवा लिया। उस मेथड में हमने बेसिकली क्या किया हुआ है, Home dot component dot T S में एक वेरिएबल लिया हुआ टाइटल के नाम से, यहीं पे हमने यूज कर लिया है Output Decorator को, और इसमें हमने इन्वोक करवा लिया है इवेंट एमिटर को। यहाँ पे ये आप ले सकते हो, ये मैंने रिमूव कर दिया था तो ये भी ले सकते हो, इससे भी आपका सेम वही रिस्पॉन्स आएगा। ओके, तो यहाँ पे इवेंट एमिटर को इन्वोक करवा लिया है और इसी इवेंट को यहाँ पे हमने एमिट करवा दिया। इस इवेंट के हेल्प से एमिट करवा लिया हमने this dot title को। ऑल राइट, और यहाँ पे हमने app dot component dot T S वाले फाइल में एक टाइटल ले लिया और यहाँ पे एक मेथड के थ्रू हमने गेट कर लिया वैल्यू जो हमने चाइल्ड कंपोनेंट से पास किया हुआ था। ओके, और ऐप डॉट कंपोनेंट में हमने यहाँ पे उसको एक्सेस कर लिया। तो उम्मीद है वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी, सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, happy learning.